नमस्कार आज कहानी गोल्ड में सुनिये रेनू मंडल जी के लिखी कहानी आकान शाएं पिछले तीन-चार घंटे से मुसलाधार बारिश हो रही थी काले घने मेगों ने आकाश को पूरी तरह से अपनी गिरफ्त में ले रखा था जिस कारण शाम से ही अंधिरा चा गया था बालकनी में बैठी मेरा जाने कितनी देर से लौन में गिरती बारिश को निहार रही थी असमय हुए इस अंधकार से मेरा मन भी उदासो उठा था रह रह कर ख्याल आ रहा था आसमान में चाय ये बादल तो फोर होते ही सूरज की एक किरण से छट जाएंगे किन्तो मेरी जिन्दगी के आकाश में वर्षों से जो निराशा के बादल आच्छा दित हैं कुछ भी तो नहीं बचा जीवन में अब जब अपनी जिन्दगी की किताब के पन्ने पलट कर देखती हूं हर बर्फ पर निराशा और वेदना की स्याही से इबारत लिखी दिखाई देती है कितनी उची अपेक्षाएं थी मेरी जिन्दगी में उच्छा मुकाम हासिल करना चाहती थी मैं जब बड़े भाईया को मेडिकल में प्रवेश मिला तभी से मेरे मन में भी डॉक्टर बनने की चाह पैदा हो गई थी राप दिन खूब मेहनत से पढ़ाई करती भाईया का स्टेटेस्कोप गले में डाल कर स्वैम को आईने में निहारती तो अपने मुकाम को हासिल करने का निश्चे और भी द्रड़ हो उठता बार्वी क्लास में मैंने पापा से कहा बोड की परिक्षा की तैयारी के साथ साथ मैं मेडिकल के भी कोचिंग लेना चाहती हूँ पापा मम्मे की और देखने लगे थे मम्मी बोली थी अनीता तुम तो जानती हो तुम्हारी पापा पिछले महीने रिटायर हो गए है अभी तुम्हारे भाईया का भी मेडिकल पूरा होने में एक साल का समय शेश है ऐसे में हम तुम्हें मेडिकल कैसे करवा सकते हैं या आप क्या कह रही हैं मम्मी आप दोनों जानते हैं बच्पन से मैंने डॉक्टर बनने का सपना देखा है अनीता मैं सोचता था सर्विस में मुझे कुछ साल का एक्सटेंशन मिल जाएगा तो तुम्हें भी मेडिकल करवा दूँगा अब नहीं मिला तो मैं क्या करूँ तुम मेरी विवश्चता को समझो पापा कातरस्वर में बोले क्या समझो में आपके विवश्चता को भाईया को तो आप खुशी-खुशी डॉक्टर बनाने के लिए सहमत हो गए किन्तो जब मेरा वक्त आया तो आप दोनों इंकार कर रहे हैं मैं बेटी हूँ ना मुझे डॉक्टर बनाना आपके हित में नहीं रहेगा ऐसा मत कहो अनीता तुम जानती हो हमने बेटे बेटी में कभी फर्क नहीं किया मेरी बात ने पापा को आहद कर दिया था दुनिया में सिर्फ मेडिकल के ही लाइन नहीं बची है कोई अन्य करियर भी तुम चुन सकती हो बिजनस मैनेजमेंट, टीचिंग या फिर बेंकिंग आ दी नहीं पापा, मैं सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर बनना चाहती हूँ मैं इतनी हताश हुई कि फिर मैंने पापा की किसी सलाह पर ध्यान नहीं दिया मेरी पती गंभीर, शान्त और सरल प्रकृती के इंसान थे अपने माता-पिता का वह बहुत ख्याल रखते थे और मुझसे भी उन्हें ऐसी ही अपेक्षा थी जतिन को पाकर मैं बहुत खुश थी दो साल बाद मैंने एक सुन्दर से बेटे को जन दिया बेटे रजत के आने के बाद मैं अपनी ग्रिहस्ती में बहुत व्यस्त हो गई रजत धीरे-धीरे बड़ा हो रहा था जब वह स्कूल जाने लगा तो घर के काम की अत्रिक अब उसकी पढ़ाई के लिए भी समय देना आवश्यक था अपनी व्यस्तिता के चलते जतिन चाहकर भी मेरी मदद नहीं करवा पाते थे उधर व्रिद्ध साथ ससुर की देखवाल का दाईतु भी मुझ पर था कहने को तो समीब के शहर में मेरे देवर देवरानी भी रहते थे किन्तु वे दोनों भूले से भी कभी मापिता जी को अपने साथ चलने को नहीं कहते थे यदा-कदा एक-दो दिनों के लिए उनसे मिलने आते और इसी में अपने करतवी की इतरश्री समझ लेते थे तिस पर भी माँ पिता जी हर आनी जाने वाले से उन्ही के गुडगान करते मैं मन ही मन कोड़ती जत इन से शिकायत करती तो मुझे ही समझाने लगते अक्सर माबाप दूर रहने वाले बच्चों के मोह में पढ़कर पास रहने वाले बच्चों को अंदेखा कर जाते हैं किन्तो इसका यहा अर्थ नहीं कि वह हमसे प्यार नहीं करते हैं वह हमारे बड़े हैं, उनकी बातों पर बुरा मानने के वज़ाए, पूरे मन से उनकी सेवा करो। मैं मन मसोस कर खामोश रह जाती। अपना पूरा ध्यान मैंने रज़त की पढ़ाई पर केंद्रित कर दिया था। मेरी अधूरी महत्वकांचाई अपसे रुठाने लगी थी। अक्सर मैं उसे समझाती की खेल कूद पर ध्यान न दे कर उसे पढ़ाई में मन लगाना चाहिए, क्योंकि उसे बड़े होकर डॉक्टर बनना है। कभी कभी जतिन मेरे इस जुनून पर खीज उड़ते और कहते, अनीता अपनी आकांशाओं को बच्चे पर मत थोपो, उसकी निव मजबूत करो, उसे अपनी राह स्वैम चुनने दो, किन्तो जतिन की बातों का मुझपर कोई असर नहीं पड़ता था, किसे भी तरह मैं पनिक भी संदेह नहीं था, शांत सागर सा मेरा जीवन एक निश्चित दिशा की उर्म बह रहा था, कि एका एक उसमें दुखों का सैलाब उमड पड़ा, मेरी खुशियों के एक एक कत्रे को वेदनाओं की प्रचंड लहरें अपनी साथ बहा ले गई, और मैं प्रस्तर, प तोड़ दिया, मेरी तो मानो दुनिया ही उजड़ गई थी, टोटकर बिखर गई थी मैं, जट इनके बिना जीने का एहसासी मेरी रूह कपकपा देता था, उनके साथ बिताए लंभों को याद कर, मैं अपने कमरे में पड़े आसु बहाती रहती, एक दिन रजत, रुआसा होकर बोला था, मामी आप रोया मत करो, मैं हमेशा आपका ख्याल रखोंगा, बच्चे के मोह से इतनी बड़ी बात सुन, मैंने उसे कसकर हिर्दै से लगा लिया, मा और पिता जी ने भी समझाया, अनीता हिम्मत से काम लो, जो चला गया उसकी खातिर, अपने बच्चे को अ देखा मत करो, इस मासूम का अब तुम्हारे सिवार है ही कौन, उनकी बात से मेरा विवेक जाग उठा, ठीक ही तो कह रहे थे वे दोनो, मैं कमजोर पड़ गई, तो रजत का क्या होगा, मा के साथ अप पिता का फर्ज भी मुझे ही निभाना था, रजत के समुक सामाने दे अश्रम में जाने लगी थी, जहाँ छोटे-छोटे बच्चों को पढ़ा कर, उनमें प्यार बाट कर, मेरे व्यथि ध्रदय को कुछ सुकून मिल जाता था, मा और पिता जी अब काफी बिमार रहने लगे थे, जद इनके न रहने पर भी, मैंने अपने कर्तव विका यथा स अक्षपात पुर्णे रवये से मेरी आत्मा सदेव कलपती रही, सोचते सोचते मैं अतीच से वर्तमान में लोट आई, बारिस थम चुकी थी, घर का गेट खोल कर मैं बाहर निकल आई, और वॉक पर चल दी, आसमान में बादल अभी भी भी चाय हुए थे, बरसने को आतू पिलकुल किसी जिद्दी, बच्चे की तरह, रजट भी तो ऐसी ही जिद पर उतराया था, बारवें कलास में था, जब स्कूल के वारशिक मोहत्सों में मेरे मना करने के बावजूद हिस्सा ले रहा था, दो नाटक जिन में एक्टिंग के साथ साथ, उनका संचालन भी वही कर रहा था, रात दिन उन्हीं की प्रेक्टिस में वेस्ट रहता था, एक दिन देर शाम घर लोटा, तो आड़े हाथ हो लिया मैंने उसे, रजट यह सब क्या है, परिक्षा सिर पर खड़ी है और तुम नाटकों की तयारी में जुटे हुए हो, अभी तक मेडिकल की कोचिं लिखने का, तुम्हारी हर बात का इतना ख्याल रखा, क्या इसलिए कि तुम ये फालतु की लाइन पकड़ो, मैं वक्लाउट ही थी, मेरी उत्तेजना को अंदेखा कर रजट शांत्स्वर में बोला था, मम्मी मास कम्मिनिकेशन फालतु की लाइन नहीं है, मैं तो आर्ट् कर सकता है, मेरी हमेशा से इच्छा रही है कि मैं कोई रशनात्मक कारे करूँ, फिल्मों में डारेक्शन या फिर कुछ और, मम्मी डॉक्टर बनने की इच्छा आपकी थी, मेरी नहीं, आप अपने इच्छाओं को मुझ पर जबरन ठुकना चाहती हैं, अपने सपनों को मे तेरी आखों में बसाना चाहती है, पापा आप से कहा करते थे कि यह गलत है, किन्तु आप कभी समझी ही नहीं, रजट को समझाने का मैंने हर संभव प्रयास किया, किन्तु कोई फाइदा नहीं हुआ, शायद इतिहाद स्वेम को दोहरा रहा था, बस पात्र बदल गये थे, पात्रों के किरदार बदल गए थे, एक बार फिर खुशिया, किसी मरिचका की भाती मुझे चल गई थी, रजट के मास कम्मुनिकेशन जॉइन करने पर मुझे हर चीच से एक विरक्ती सी हो गई थी, उसके किसी बात में अब मेरी कोई रुची नहीं थी, वह अपनी हर उप भी आया, जब कोर्स पोरा करके रजट मुंबई अपनी किसमत आजमाने चला गया, मुझे अपनी साथ ले जाने की उसके इच्छा को मैंने सेरे से नकार दिया था, जिस कारण जाते हुए वह बहुत उदास था, रजट के चले जाने से घर का खालीपन मुझे कचोटने आज के जमाने में क्या श्रमन कुमार होते हैं? किन्तु अगले ही पल बुद्धी भावनाओं पर भारी पढ़ जाती, नहीं बुद्धी नहीं या मेरा अहम था, जो मुझे समझाता, मैंने जो कुछ भी चाहा, उसी में उसकी भलाई थी, आखिर बच्चे ही तो पूरा करत हैं माबाप के अधूरे सपनों को, इस समय भी ऐसे ही विचार मन को व्याखुल कर रहे थे, बारिश पढ़ने से सडक पर काफी फिसलन थी, फिर भी मैं तेज गती से चल रही थी, पाउं की गती ही शायद विचारों की गती को थाम ले, मन की आकुलता को शांत कर दे, अचा काने पर मैंने स्वैम को होस्पिटल में पाया, सिर में भैंक कर पीडा महसूस हो रही थी, माथे पर हाथ लगाने को हुई, तो पास खड़े डॉक्टर ने रोकते हुए कहा, आंटी हाथ मत लगाईए, आपके माथे में टाकें आये हैं, डॉक्टर मुझे इंजेक्शन दे रहे थे, छीड स्वर में मैंने पूछा, डॉक्टर मैं यहाँ, आप सडक पर गिरकर बेहोश हो गई थी, पत्थर से टकराणी के कारण सेर में गहरी चोट आई थी, काफी खून बह गया था, वह तो भला हो इन दोनों लड़कों का, जो समय से आपको हॉस्पिटल ले आए देर हो जाती तो पता नहीं क्या होता, मैंने गर्दन घुमाई, मेरे बेट के दाईयों और दो लड़के खड़े थे, बेटे मैं तुम्हारी शुक्र गुजार हूँ, मुझे अजनबी की तुमने मदद की, उसमें से एक लड़के ने मेरे हाथ को अपने हाथ में लेकर पिरी आखों में अस्वंजस के भाव देख वह बोला, मौसी, आपको याद नहीं, कई वर्ष पुर्व, विवेका नंदाश्रम में आप हमें पढ़ाय करती थी, उन दिनों हम बहुत शरार्ती हुआ करते थे, आपने हमें अनुशाशन में रहना सिखाया, हमें सिक्षा का म है तो समझाया, आपके आशिरवात से आज हम दोनों अपने पैरों पर खड़े हैं, करन बोला, मौसी हमें पता है, आप आजकल अकेली हैं, जब तक आप ठीक नहीं हो जाती हम आपके साथ हैं, उनकी बाते सुनकर मैंने नेत्र मून लिये, खिरदय में एक और निर्वचनि सुख की अनुभूती हुई, बहुत समय तक मैं अपने अनाथ आश्रम के बच्चों को पढ़ाती रही थी, किन्तो मैंने कभी अपेक्षा भी नहीं की थी, कि एक दिन मेरे मुश्किल वक्त में ये बच्चे मेरे काम आएंगे, मेरी आखों से अविरल आसू बहने लगे, आ तो यह मेरी दिन्चर्या मात्र थी, उसकी गहराई में मैं कभी उतर नहीं पाई थी, उसके सार को कभी आत्मसात नहीं कर पाई थी, दरसल गीता पढ़ने और उसे अपने जीवन में उतारने में जमीन आस्मान का अंतर होता है, बिरले ही कर पाते हैं ऐसा, उम्र एक-एक सी जोकरों से कभी कुछ सेख नहीं पाई, किन्तु आज, आज शरीर पर लगी एक मामूली सी चोटने ही, मेरे अंतरमन में ज्यान की रोशनी पैदा कर दी, आज इतने वर्षों बाद मुझे समझ में आ रहा था, कि मैंने अपनी महत्वकांग्शाओं के आकाश को सीमा से अध प्रसन रह सकती थी, व्यर्थी अपने सास ससुर के वेवहार को याद कर, अपने मन को दुखी करती रही, निराशा की गठरी को सिर पर ला दे, अंधकार में भटकती रही, क्या हासिल कर पाई इस से, उस पल मेरी नजरों में रज़त का चेहरा कौन रहा था, और मुझे अपना अलग-अलग व्यक्तित होता है, इच्छाएं अलग होती है, उसके सपने अलग होते हैं, जीवन का उदेश्ट अच्छा इंसान बनकर काम्यावी हासिल करना है, काम्यावी जिसमें खुश्या नहीं थो, मेरा बेटा इतना अच्छा इंसान है, मेरे प्रती इतना मात्र इस वज़े से कि उसने मेरी अपेक्षा अनुसार अपने जीवन की राह नहीं चुनी मैंने उसे सहारा नहीं दिया और स्वैम भी तो पुत्रसुक से वंचित रही मेरे हृदय में हूख सी उठी मन में भावनाय उमर्ने घुमर्ने लगी एका एक मेरा मन रज़त से मिलन को व्याकुल हो उठा कितने दिन हो गए थे उसे देखे हुए तभी मेरे मोबाइल की घंटी बजूठी सुनेल ने फोन मेरे कान से लगाया मम्मी रज़त बोल रहा हूँ आज सुबह से ही आपकी बहुत यादा रही थी मैं कल आपको अपने साथ ले जाने आ रहा हूँ जा अरंदा तिरेक में मेरी आखें बरस पड़ी व्याकुल हिर्दय में अलोकिक सुख की प्रतीती हो रही थी मैं चलूंगी मेरे बच्चे रुधे कंट से मेरे मुख से निकला रात्री का अंधकार दूर होने में अभी विलम था किन्तु मन का अंधकार मिठ चुका था जीवन का छितिज सोरे की रश्मियों से आलोकितो उठा था अभी आप सुन रहे थे रेनू मंडल जी की लिखी कहानी आकान शाये